हेलो बच्चों, आज हम थर्ड क्लास की हिंदी की बुक का पार्ट चौदह करेंगे, Sabse accha ped. बच्चों, ये एक कहानी है, तो चलो अपनी कहानी शुरू करते हैं। सुबह के समय तीन भाई नए घरों की तलाश में निकल पड़े। चलते हुए वह एक आम के पेड़ के नीचे पहुंचे। उसकी ठंडी छाया में तीनों आराम करने लगे। वे आम तोड़कर उसका मीठा मीठा रस चूसने लगे। बड़े भाई ने कहा, भाई मुझे तो यही जगह पसंद है। आम कच्चे होंगे तो अचार बनाएंगे और जब वे पक जाएंगे तो हम मीठे आम खाएंगे। कुछ आम बाद में खाने के लिए सुखाकर रख लेंगे। बड़ा भाई वहीं झोपड़ी बनाकर रहने लगा। दोनों भाई आगे चल दिए। चलते चलते उन्हें केले के कुछ पेड़ मिले। तभी आसमान से एक काला बादल गुजरा और बरसने लगा। दोनों भाइयों ने केले का एक एक पत्ता काट लिया। उसके साए में उन पर पानी नहीं गिरा और भूख लगने पर केले के पत्ते पर खाना परोसकर भरपेट खा लिया। बाद में उन्होंने एक एक केला भी खाया। दूसरे भाई ने कहा, मैं यहीं घर बनाऊंगा, बढ़िया केले खाने को मिलेंगे, उसकी सब्जी भी बनाएंगे, कुछ केले बेचकर चावल खरीद लेंगे और केले के पत्ते भी काम आएंगे। दूसरा भाई झोपड़ी बनाकर वहीं रहने लगा। तीसरा भाई आगे बढ़ता गया। उसे नारियल का पेड़ मिला। उसे प्यास लगी थी। एक नारियल जमीन पर टपक पड़ा। उसने चाकू से उसकी जटाएं साफ की, छिलके में छेद करके ठंडा मीठा पानी पिया और नारियल के पेड़ की छांव में बैठ गया। उसने सोचा, आम का पेड़ बढ़िया होता है, उसका फल भी बहुत अच्छा होता है, केले का पेड़ भी काम का होता है, नीम का पेड़ भी अच्छा होता है, उसकी दातुन अच्छी रहती है। बीमारी पर लोग नीम की पत्तियां दरवाजे पर लटका देते हैं। इसी तरह वह रबड़ के पेड़ से रस निकालकर रबड़ बनाकर बेच सकता है। रबड़ से गुब्बारे, टायर और तरह तरह की चीज़ें बनती है। और अंत में वह नारियल के पेड़ के बारे में सोचता है कि नारियल की जटाओं को काटकर मैं मोटी रस्सियां बना सकता हूँ, उनसे मजबूत चटाइयाँ बनाकर शहर में बेच सकता हूँ, नारियल का पानी पी सकता हूँ, गरी खा सकता हूँ, गरी सुखाकर खोपरा बना सकता हूँ, खोपरे को पेर कर तेल, साबुन और कितनी ही चीज़ें बन सकती है। नारियल के छिलके को साफ करके कटोरे, प्याले बना सकता हूँ। यही सोचकर तीसरे भाई ने नारियल के पेड़ के नीचे अपनी कुटिया बनाई और मज़े से रहने लगा। तो बच्चों, इस कहानी में हमें अलग-अलग पेड़ों के महत्व के बारे में बताया गया है। सभी पेड़ की अपनी अलग खासियत होती है, सभी किसी ना किसी काम में आता है, चाहे वो आम का पेड़ हो, केले का पेड़ हो, नारियल का पेड़ हो, रबड़ का पेड़ हो या फिर नीम का पेड़ हो। सभी पेड़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो हमें कुछ ना कुछ देते ही हैं।
बच्चों, अब हम करेंगे इसके नए शब्द। तलाश। तलाश कहते हैं खोजने को या ढूंढने को। जटाएं होती है रेशे। टहनियाँ कहते हैं पतली डंडियों को। प्याला होता है कटोरा और डोरिया कहते हैं रस्सियों को। बच्चों, अब हम करेंगे इसके प्रश्न उत्तर। पहला प्रश्न है, तीनों भाई किस मौसम में घर की तलाश में निकले? उत्तर है, तीनों भाई गर्मी के मौसम में घर की तलाश में निकले। सेकंड क्वेश्चन है, तुम्हें कैसे पता चला कि वो गर्मियों में घर की तलाश में निकले? उत्तर है, गर्मी के ही मौसम में आम, केला व नारियल आते हैं, इसलिए हमें पता चला कि वो गर्मी के मौसम में घर की तलाश में निकले। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा महीना होगा जब वे घर की तलाश में निकले? उत्तर है, गर्मी व बरसात दोनों थी, इसलिए जुलाई का महीना होगा, क्योंकि जुलाई के महीने में गर्मी और बरसात दोनों होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर की तलाश पर निकलने से पहले वे कहाँ रहते होंगे? उत्तर है, घर की तलाश में निकलने से पहले वे तीनों भाई किसी एक ही घर में रहते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बताना है, इन मौकों पर तुम किस पेड़ के पत्ते का इस्तेमाल करोगे? पहला है, मेहमान को खाना परोसने के लिए, यानी मेहमान को खाना खिलाने के लिए। इसके लिए हम केले के पत्ते का प्रयोग करेंगे, क्योंकि केले का पत्ता बहुत बड़ा होता है। नेक्स्ट है, बारिश में भीगते समय छाते की तरह हम किस पेड़ के पत्ते का प्रयोग करेंगे? हम इस समय केले के पत्ते का प्रयोग करेंगे, क्योंकि केले का पत्ता मैंने बताया आपको बड़ा होता है, जो हमें बारिश से भीगने से बचा सकता है। नेक्स्ट है, सीटी बजाने के लिए आम के पत्ते से बहुत अच्छी सीटी बजाई जा सकती है। नेक्स्ट है, रंग बनाने के लिए हम मेहंदी या टेसू के पत्ते का प्रयोग करेंगे। और अगला है, गर्मी से परेशान होकर पंखा करने के लिए क्या लगाओगे? कौन से पत्ते का प्रयोग करोगे? ताड़ या नारियल के पत्ते का प्रयोग हम गर्मी से परेशान होकर पंखा करने के लिए प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ पत्तियों के बारे में वाक्य दिए गए हैं। वाक्यों को सही चित्र से मिलाना है। पहला है, लंबी पतली पत्ती जो आगे से नुकीली हो, तो वो होती है आम और जामुन की पत्ती। और देखो मैंने मिलान भी कर रखा है। सेकंड है, नीचे से गोल आगे जाकर नुकीली हो जाती है, वो होती है पीपल की पत्तियां। थर्ड है, जिसके किनारे लहरदार हैं, लहरदार किनारे होते हैं केले के पत्ते के। गोल पत्ती, गोल पत्ती होती है कमल और अरबी की पत्तियां, जैसे इस चित्र में दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम दांतों को मंजन से मांजते हैं, इसीलिए मंजन को मंजन कहते हैं। अब सोचो और लिखो इनके नाम ये क्यों है। दातुन, दातुन इसे दांत साफ करने के लिए उपयोग में लाते हैं, इसलिए इसका नाम दातुन है। छलनी, यह चीज़ों को छानने का काम करती है, इसलिए इसका नाम छलनी है। मथनी, यह दूध दही को मथने का काम करती है, इसलिए इसका नाम मथनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी चीज़ किससे बनी है? पहला चित्र है मिटानी का, जिसे हम इरेजर कहते हैं। यह रबड़ की बनी होती है। दूसरा चित्र है रस्सी का, रस्सी नारियल से बनती है। तीसरा चित्र है चटाई का, चटाई भी नारियल से ही बनती है। अगला चित्र है गुब्बारे का, गुब्बारा रबड़ का होता है। और नेक्स्ट चित्र है छाछ का, जो कि अनाज साफ करने के काम आता है। यह बांस का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें कुछ गुठली वाले और कुछ बिना गुठली वाले फलों के नाम लिखने हैं। गुठली वाले फल हुए आम, आड़ू, लीची, चीकू और बिना गुठली वाले हुए अमरूद, संतरा, केला, सेब। अगले प्रश्न में हमें बताना है किन फलों को छिलके के साथ नहीं खा सकते। उत्तर है मौसमी, अनार, नारियल, संतरा व अनानास को छिलकों के साथ नहीं खाया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन से फल हर मौसम में मिलते हैं? उत्तर है पपीता, केला, मौसमी हर मौसम में मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें तुलना करनी है। नारियल, आम और केले के पेड़ में कौन सबसे घना, सबसे ऊंचा, मोटा, सबसे बड़े पत्ते किसके होते हैं? ये सारी चीज़ें हमें नारियल, आम और केले के पेड़ में से बतानी है। जैसे सबसे घना होता है आम का पेड़, सबसे ऊंचा होता है नारियल का पेड़, चढ़ने में सबसे आसान होता है आम के पेड़ पर, सबसे मोटा तना होता है आम का, सबसे बड़े पत्ते होते हैं केले के और सबसे मीठा फल होता है आम का। फल खाना सबसे आसान है केले को, क्योंकि केले के छिलके जल्दी से छील कर खाए जा सकते हैं। तो बच्चों ये था हमारा पार्ट 14 Sabse accha ped. आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आगे भी ऐसी ही वीडियोस मिलती रहें।